Hello traders, welcome back to my channel equity star. Traders, आज की इस video में मैं आप लोग के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त strategy लेके आया हूं। आप लोग के लिए मैं strategy इसलिए लाता हूं, जो चीज़ें मैं पर्सनली मार्केट में ऑब्जर्व करता हूं उन चीज़ों को मैं आपके सामने रखने की और बताने की कोशिश करता हूं। तो आज की video उसी के बेस पे है। लेकिन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट और एडवांटेज क्या है कि जो strategy लेके मैं आज आया हूं ये एक तरह से बोल सकते हैं यूनिवर्सल strategy है। ये किसी भी इंडेक्स में, चाहे वो banknifty हो, nifty हो, stock हो या फिर कोई फॉरेक्स trading करता है उनके लिए भी, सबके लिए वैलिड रहेगा। यूनिवर्सल strategy मतलब एवरीवेयर ये काम करेगा। अब ये strategy कोई इंडिकेटर बेस्ड strategy नहीं है, प्योरली प्राइस एक्शन है। प्राइस एक्शन ऐसे कि जस्ट मैं आज आप लोग को एग्जांपल के साथ में बताऊंगा, strategy पहले banknifty में अप्लाई करके बताऊंगा और इस strategy के अकॉर्डिंग मुझे लगता है कि अगर कोई बंदा trading करता है या फिर फुल्ली डिसिप्लिन रह के trading करता है, इस strategy को फॉलो करता है, डेफिनेटली वो प्रॉफिटेबल रहेगा। क्योंकि ये जो सिस्टम मैं बताने वाला हूं, जो strategy की सेक्रेट मैं आप लोग के सामने रखने वाला हूं, मोस्टली 80 टू 90% इस strategy की एक्यूरेसी है। और इस पे जब आपने कंट्रोल कर लिया, आप समझ लो कि 80 टू 90% आपने मार्केट पे कंट्रोल कर लिया। क्योंकि ये strategy फुल्ली मार्केट के ट्रेंड के अकॉर्डिंग या फिर मार्केट साइडवेज होता है तो उसके अकॉर्डिंग कैसे ड्राइव करना है, वो सारी चीज़ें आपको as a price action multiple confirmation के थ्रू यहाँ पे बताने की कोशिश करूंगा और उसी के अकॉर्डिंग ये ड्राइव होगा। ठीक है, तो अब सवाल आता है कि यहाँ पे टाइम फ्रेम, बहुत लोग इसमें भी कंफ्यूज कर जाते हैं कि टाइम फ्रेम कितना रखना है। देखो मैं एक बार ये सॉलिड बता देता हूँ, 15 मिनट का time frame standard time frame इसमें रख सकते हैं। मैं 15 मिनट के अकॉर्डिंग आपको दिखाऊंगा, आप 10 मिनट भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन मैं यहाँ पे मोस्टली 15 मिनट यूज करने वाला हूँ। अब देखिए यहाँ पे सवाल क्या आता है, किसी भी बंदा से अगर आप पूछेंगे जो trading करता है, खास करके फ्यूचर एंड option या फिर किसी stock में या फिर फॉरेक्स में कहीं भी trading करता है, तो कोई ऐसा नहीं कि जो प्रॉफिट नहीं बनाता हो। प्रॉफिट हर कोई बनाता है, लेकिन उसको बैलेंस आउट करके नहीं चल पाता है। मान के चलो कि 5 दिन आपने प्रॉफिट किया और आपने सुना होगा कि वन डे 6 डे जो होता है ना, छठा दिन जब trading करना स्टार्ट करता है तो 5 दिन का प्रॉफिट जो है ना 6 दिन जो है ना लॉस कर देता है। मतलब बैलेंस आउट नहीं कर पाता है, इसको बना के रख नहीं पाता है, या फिर प्रॉफिट को घर ले जाना उनको पता नहीं कि कैसे घर ले जाना है, कैसे सेव करना है, राइट। अब ये सब चीज़ें तो चलो ठीक है, प्रॉफिट हर कोई बना लेता है, लॉसेस भी कर लेता है, बैलेंस आउट नहीं करता है, लेकिन इसके पीछे रीजन क्या हो सकता है, कभी आपने सोचा है क्यों ऐसा होता है, क्यों अक्सर लॉस ही कर जाते हैं बंदा, या फिर बड़े अच्छे प्रॉफिट बनाने के बाद भी सारे एक दिन के ट्रेड में लूज कर जाते हैं, क्या रीजन हो सकता है? आज मैं इन सब सारी चीज़ों पे काफ़ी डिटेल में बातें करने वाला हूं। तो आइए अब मैं पॉइंट पे आता हूं और पॉइंट की बातें बताता हूं। सबसे पहले जब मार्केट ओपन होता है किसी भी टाइम में तो कितने कंडीशन के साथ ओपन हो सकता है, क्या आपने सोचा है? देखो मेरे अकॉर्डिंग प्रीवियस डे के डेटा जो है ना काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है। मान के चलो कि ये एक लेंथ है, जहाँ से हमारा प्रीवियस डे का डेटा के अकॉर्डिंग यहाँ पे एक हाई होगा, प्रीवियस डे जो मार्केट ओवरऑल हाई लगाया होगा, ठीक है। यहाँ पर एक लो होगा जो प्रीवियस डे का मार्केट के अकॉर्डिंग एक ओवरऑल लो लगाया होगा, ठीक है। ये लो हो गया और ये जो है हाई हो गया, ठीक है। समझाने के लिए मैं बहुत अच्छे तरीका से समझाने की कोशिश करूंगा। यहां पे मान के चलो मार्केट का क्लोजिंग है, क्लोजिंग आप तो समझ रहे हैं जहां मार्केट लास्ट टाइम में क्लोज होता है, ठीक है। लास्ट टाइम लास्ट कैंडल की बात कर रहा हूं, तीन बज के पंद्रह मिनट। अब मान के चलो होल डे मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, यहाँ से स्टार्ट हुआ, चाहे वो कितना भी ऊपर गया कितना भी नीचे गया, एक लो लगा दिया, एक यहाँ पे हाई लगा दिया, और लास्टली जब मार्केट क्लोज करना चाहा तो वो यहाँ पे आके इस लाइन पे यहाँ पे क्लोज हो गया। अब इतना चीजें अगर मेरे पास इंफॉर्मेशन है तो हम लोग कल कैसे ट्रेड करेंगे, ये, ये जो है ना, ये डेटा हमको बता देता है कि कल कैसे ट्रेड करना है, क्या करना है क्या नहीं करना है। लोग यहां पर भी कंफ्यूज कर जाते हैं। मान के चलो अगर यहां पे इस रेंज में मान के चलो कि प्रीवियस डे के हाई, प्रीवियस डे के लो और इस क्लोज के बीच में कहीं यहां पर मार्केट ओपन हो जाता है, ठीक है, तो आप लोग यहां पे डिसीजन ले सकते हैं कि हम लोग कैसे यहां पे बाय करें, कैसे सेल करें, कहां से मार्केट trending होगा, कहां से मार्केट trending नहीं होगा। ये सब खुद प्रीवियस डे के डेटा यहां पे आपको सारी चीजें बता देगा। लेकिन अब बता कैसे देगा इसको पहले अच्छे तरीका से समझिए। मान के चलो कि यहां पे मार्केट ओपन हो रहा है, ठीक है, कुछ एक्सेप्शनल केस भी है, इसके बाद मैं बताता हूं कि उसको कैसे ड्राइव करना है। सबसे पहले हम लोग कंडीशन क्या लेते हैं कि अगर मान के चलो कि मार्केट क्या कर रहा है, प्रीवियस डे के यहां पर जो प्रीवियस डे का ये लो है ये और क्लोजिंग है, यहां पे ओपन हो रहा है यहां पे, ठीक है। अगर मार्केट प्रीवियस डे के क्लोजिंग के नियर और लो के ऊपर, मतलब इस दोनों के ऊपर, मतलब हाई के नीचे और क्लोज के नियर ओपन हो रहा है, तो गाइज अगर ये क्लोज को और ये प्रीवियस डे के लो को दोनों को अगर यहां पे ब्रेकडाउन कर देता है, समझ गए ना, दोनों को, क्लोजिंग को और लो को अगर ब्रेकडाउन मार्केट कर देता है तो यहां से मार्केट trending हो जाएगा डाउन साइड के लिए, समझ गए। इसको हम लोग वन डायरेक्शनल मूव के लिए बोल सकते हैं, डायरेक्शनल मार्केट है, डायरेक्शनल trending मार्केट है, ये बोल सकते हैं डाउन ट्रेंड में, ठीक है। अब ये एक ट्रेंड का मैंने आप लोग को क्लियर कर दिया। मान के चलो कि मार्केट यहां पे ओपन होता है, ठीक है, इस तरीका से। अगर मार्केट क्लोजिंग और लो के डायरेक्ट ऊपर ओपन होता है या फिर यहीं पे क्लोजिंग के नियर ओपन होता है, ठीक है, अगर ये धीरे धीरे यहां पे ऊपर जाने लगा तो यहां पर भी अगर ऊपर जाने लगा तो कुछ क्वांटिटी, जैसे स्मॉल क्वांटिटी आप बाय कर सकते हैं, लेकिन ये एक साइडवेज रेंज है। क्यों? क्योंकि ओवरऑल जो हाई है मार्केट का वो ब्रेकआउट नहीं हुआ है, ये ब्रेकआउट होगा उसके बाद हम लोग यहां पे trending मार्केट कह सकते हैं, ठीक है।
गाइस समझिए अच्छे तरीका से, मैं काफ़ी डिटेल में बच्चे की तरह स्टेप बाय स्टेप आप लोग को बताना चाहता हूं ताकि आज के बाद किसी को लॉस ना हो मार्केट का ट्रेंड फाइंड करने में, मार्केट डायरेक्शनल है नहीं है, साइडवेज है कैसे है, क्या पता करना है, सारी चीज़ें यहाँ पे पता चलेगा। ट्रेड कैसे लेना है वो भी चीज़ें पता चलेगा। पहले मैं सारे सिचुएशन को, सारे कंडीशन को आपको बता देता हूँ। यहाँ पे क्लोज के नियर अगर ओपन हो रहा है या फिर क्लोज के ऊपर ओपन हो रहा है, चांसेस है कि मार्केट ऊपर जा रहा है, तो ऊपर तो जाएगा लेकिन रिस्क है क्योंकि ये एक नो trading जोन है जहां पे मार्केट साइडवेज भी हो सकता है। लेकिन अगर यहां पे आपने रिस्की trader के अकॉर्डिंग कुछ क्वांटिटी, स्मॉल क्वांटिटी या नॉमिनल क्वांटिटी बाय कर भी लिया तो हमको कॉन्फिडेंस कब आएगा, जब ये प्रीवियस डे के हाई को ब्रेक कर देगा। इसका मतलब होता है जो प्रीवियस डे का क्लोजिंग है वो, और ये हाई को जब ब्रेक कर दिया ऊपर के डायरेक्शन में, तो हमारा यहाँ पे एक कंफर्मेशन हो गया कि मार्केट का ट्रेंड जो है अप साइड में हो गया। अब मार्केट यहाँ से वन डायरेक्शनल अप साइड में जाने वाला है। तो यहाँ पे मैंने दोनों कंडीशन आपको बताया, एक तो डाउन साइड का कंडीशन trending कब होगा, एक यहाँ पे अप साइड का कंडीशन trending कब होगा अप साइड में। अब आता है जब मार्केट साइडवेज होता है तो कैसे होता है, क्या होता है। तो जो कंडीशन मैंने अभी आपको यहां पे बताया कि मान के चलो क्लोजिंग यहां पे है, थोड़ा सा मैं इसको अभी यहां पे हटा देता हूं, फिर से समझाता हूं मैं कि मार्केट साइडवेज कैसे होता है जो हम लोग आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। मान के चलो प्रीवियस डे का हाई ये वाला है, प्रीवियस डे का लो यहां पे ये वाला है, मार्केट इसी के नियर कहीं भी ओपन हो गया। अब जब तक ये प्रीवियस डे के हाई को, प्रीवियस डे के लो को मार्केट ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन नहीं करता है, कितना भी आप कुछ कर लो यहां पे मार्केट आपको ट्रैप ही करेगा, या फिर ये नो trading जोन है जहां पे आपको मैक्सिमम चांसेस 80 टू 90% चांसेस है कि आप यहां पे कैपिटल को लूज करेंगे। ठीक है, ये सब मेरा ऑब्जर्वेशन है, पर्सनल ऑब्जर्वेशन है, इसीलिए मैं आपको यहाँ पे काफ़ी डिटेल में बताना चाहता हूँ और डिटेल में आपको यहाँ पे बता के बेसिक से एडवांस लेवल तक समझाना चाहता हूँ ताकि ये strategy आपको अच्छी तरीका से समझ में आ जाए। अब ये साइडवेज कंडीशन है, ऐसे में मार्केट में क्या करना है, सिंपल हम लोग को ट्रेड नहीं करनी है या फिर ट्रेड को अवॉइड करना है। चाहे ऐसा भी कंडीशन हो सकता है आपको कि जब मार्केट यहां पे सारी चीजें मान के चलो कि क्लोज के नीचे आ गया, यहां पे आ गया, जैसा मैंने अभी आपको यहां पे बताया था कि यहां पे क्वांटिटी कम बाय कर सकते हैं लेकिन साइडवेज चांसेस है यहां पे बहुत ज्यादा रिस्की हो जाएगा। उसी तरीका से क्लोजिंग के अगर मार्केट नीचे आ गया और यहाँ पे लो जो है डे लो प्रीवियस डे का, उसको ब्रेक डाउन नहीं कर रहा है, मतलब मार्केट यहीं पे कहीं ना कहीं सपोर्ट ले रहा है प्रीवियस डे के लो पे और मार्केट रिटर्निंग की कोशिश कर रहा है, तो फिर भी साइडवेज ही मार्केट होगा। ठीक है, तो ये चीजें यहां पे कंफर्म हो गया। मार्केट trending कब होगा, मार्केट साइडवेज कब होगा। अब फिर भी इतना करने के बाद भी आपको लगता है कि कोई trader यहां पे प्रॉफिट बना पाएगा? गाइज नहीं बना पाएगा। इसका रीजन क्या है वो मैं अभी जो बताऊंगा ना, आपका दिमाग हिल जाएगा कि ऐसे भी होता है क्या।
गाइस सब दिन तो आपने देखा होगा प्रीवियस डे जहां पे क्लोज किया है, क्या यहीं पे मार्केट ओपन होता है? नहीं होता है गाइस। कभी आपने देखा होगा मार्केट गैप अप होता है, कभी आपने देखा होगा मार्केट गैप डाउन होता है। अब यहां पे कंडीशन थोड़ा सा अलग हो जाता है। सबसे ज्यादा जो trader लूज करता है कैपिटल वो इसी कंडीशन में करता है, जब मार्केट प्राइस एक्शन मतलब प्रीवियस डे के क्लोजिंग के नियर ओपन ना होके मार्केट गैप अप हो जाता है या फिर गैप डाउन हो जाता है। यहां से कंफ्यूजन आता है कि मार्केट trending होगा या फिर मार्केट यहां पे गैप को फिल करेगा। यहां से दो कंडीशन जनरेट होता है। इतना एक तो देखिए पोटेंशियल क्या है कि मार्केट यहां पे क्लोजिंग था, यहां पे गैप अप हो गया। अब इतना गैप जो ये बनाया है, इस गैप को फिल करने का भी तो प्रोबेबिलिटी मार्केट में है, या फिर इतना दूर जो मार्केट को ओपन किया है इस बायर्स में पोटेंशियल भी तो है मार्केट को और ज्यादा राइट करा सके, ऐसा भी हो सकता है। अब एक इसी तरीका से सवाल नीचे में भी आता है, अगर मार्केट कोई क्लोजिंग यहां पे है, मार्केट यहां पे गैप डाउन हो गया, जो मार्केट को इतना से यहां तक गैप डाउन करा सकता है जो सेलर, क्या उसके में पोटेंशियल नहीं है कि मार्केट को डाउन साइड लेके चला जाए? या फिर यहां पे बायर्स में पोटेंशियल नहीं है कि इस गैप को फिल करा जाए? तो गाइस बहुत सारे सवाल है, बहुत सारे लोग यहाँ पे डिसीजन गलत ले लेते हैं और मार्केट में ट्रैप होके नुकसान कर देते हैं। फिर कहेंगे कि मार्केट गैप अप हो गया और समझ नहीं पाया मैंने वहां पे लूज कर दिया। अब देखो यहाँ पे मार्केट बताता है, जब यहाँ पे मार्केट नॉर्मल ओपन होता है तो प्रीवियस डे का डेटा हमको यहाँ पे बहुत ज्यादा हेल्प करता है। मार्केट trending है, साइडवेज है, कैसा है, उसके चीजों को आइडेंटिफाई करने में। लेकिन अगर गैप अप हो जाता है तो सिर्फ यहाँ पे हाई हमको यहाँ पे जो है ना सपोर्ट करेगा कि कैसे करना है, मार्केट trending होगा कि यहाँ पे साइडवेज होगा, या फिर अगर गैप डाउन है तो सिर्फ हमको लो यहाँ पे सपोर्ट करेगा कि मार्केट trending होगा कि गैप अप होगा। कैसे? अब देखो मान के चलो कि मार्केट गैप अप हो गया, ठीक है, सिचुएशन यहाँ पे मार्केट एक कैंडल इस तरीका से गैप अप हो गया। अब यहाँ पे सिनारियो क्या फॉर्म हो सकता है कि अगर ये कैंडल रेड में क्लोज हो गया, ठीक है, पहला कैंडल गैप अप के बाद अगर रेड में क्लोज हो गया, मोस्ट प्रोबेबिलिटी कि यहाँ पे सेलर्स एक्टिवेट है, जो बायर्स यहाँ पे मार्केट को गैप अप कराया या फिर जो यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल बायर्स आया, सारे लोग क्या किया, गैप अप के साथ ही अपना प्रॉफिट बुक कर लिया। तो ऐसे में ये कैंडल जो है रेड क्रिएट होगा क्योंकि सेलर्स यहाँ पे काफी ज्यादा हावी हो गया है। और जैसे रेड कैंडल बनेगा तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी इस कैंडल के लो को अगर यहाँ पे ब्रेक करता है, दूसरा कैंडल नेक्स्ट कैंडल जो बनेगा 15 मिनट का, तो यहां पे काफी मतलब 90% चांसेस आपके हो जाते हैं कि मार्केट यहां पे क्या करेगा, इस गैप को फिल करेगा 90%। और गैप को ऐसा नहीं कि क्लोजिंग तक आएगा, ये आप भूल कभी भी मत करना। तब जो गैप फिल होगा ना वो इसी लेवल के यहां पे हाई तक होगा, मतलब इतना ही गैप फिल करेगा ये वाला।
ठीक है, यही वाला गैप वैकेंट रहेगा जहां से प्रीवियस डे तो मार्केट हाई लगा ही चुका है, यहां तक तो मार्केट ऑलरेडी रन कर चुका है, ठीक है, यहां तक बायर्स का पोटेंशियल है। तो मार्केट को जो सेलर्स यहां पे एक्टिवेट होगा ना वो यहीं तक लेके आएगा। ये बायर्स इतना भी नहीं, अ, ऐसा करेगा कि मार्केट को यहां तक लेके गिरा देगा, ठीक है ना। तो अगेन ये बायर्स क्या करेगा, यहां पे अपना वॉल्यूम जो है ना इंक्रीज करेगा, मतलब बाइंग साइड का कैपेसिटी बढ़ाएगा या फिर बायर्स यहां पे इंक्रीज करेगा। और जैसे मार्केट यहां पे आया, इसका मतलब यहां पे जानते हो क्या होता है? इसका मतलब होता है कि मार्केट में कहीं ना कहीं यहां पे सेलर्स जो है ना धीरे धीरे वीक पड़ रहा है और बायर्स की स्ट्रेंथ यहां पे स्ट्रांग हो रहा है। तो ये वो क्या करेगा, एज ए सपोर्ट इसको कंसीडर करेगा, क्योंकि मार्केट इसके ऊपर रन कर रहा है और मार्केट यहीं से क्या करेगा, रिजेक्ट करके फिर से अपने ट्रेंड को कंटिन्यू कर सकता है, जो ट्रेंड यहां से मार्केट में गैप अप यहां पे लाया था। ठीक है, कंडीशन आपने समझ गया। अब यहां पे ये पहला कंडीशन हुआ। सेकेंड कंडीशन, एक कंडीशन ऐसा भी हो सकता है कि मार्केट में इतना ज्यादा पोटेंशियल है, गैप अप यहां पे मार्केट ओपन हुआ है, प्रीवियस डे का हाई जो है वो ये है, अगर मार्केट यहां पे गैप फिल करने आता है जैसा यहां पे बताया तो एज ए सपोर्ट यहां पे ट्रीट करेगा, ठीक है। लेकिन अगर मार्केट यहां पे मान के चलो गैप अप बनाया लेकिन ये कैंडल ग्रीन बना दिया, तो यहां पे क्या होता है, मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट अगर ग्रीन कैंडल बना के क्लोज कर रहा है तो यहां पे बायर्स का पोटेंशियल और ज्यादा है, मतलब मार्केट को और ज्यादा ट्रेंड में ले जा सकता है, अपसाइड में ले जा सकता है। यहां पे मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि 80 टू 90% अगर इस कैंडल के हाई को ब्रेक करता है नेक्स्ट कैंडल, क्योंकि कैंडल ग्रीन क्लोज हुआ है, पोटेंशियल बायर्स का है, सेलर्स का यहां पे कोई चांसेस नहीं है, और यहां से मार्केट एक वन वे मोमेंटम यहां से आपको मिल जाएगा, डायरेक्शन देने वाला है। तो यहां पे आप लोग फिर बाय यहां पे इनिशिएट कर सकते हैं एज ए प्राइस एक्शन, ठीक है। तो यहां पे फिर ऐसा नहीं कि गैप को फिल करने आएगा, गैप को फिल करने तब आ सकता है जब आपको ये एक रैली यहां पे कम से कम दे दे। अगर ऊपर में किसी टारगेट को डन करने के बाद यहां से रिवर्सल आता है तो हो सकता है, तो फिर आपको यहां तक भी मार्केट गिर सकता है। लेकिन यहां पे मॉर्निंग आवर की बात कर रहा हूं कि कैसे डिसीजन लेंगे कि मार्केट trending होगा या फिर गैप को फिल करेगा, तो वो अगर गैप अप होगा तो ये दो कंडीशन को मार्केट जो है ना वेरीफाइड करेगा। दोनों कंडीशन में से एक कंडीशन यहां पे फॉलो होगा, प्रीवियस डे के हाई को सपोर्ट मानते हुए, अदरवाइज इसके फर्स्ट कैंडल के हाई को ब्रेकआउट करते हुए डायरेक्शनल मूव यहां पे दे सकता है। अब यहां पे एक दूसरा कंडीशन हम लोग लेते हैं कि जब मार्केट यहां पे गैप डाउन हो गया तो हम लोग क्या करेंगे, ठीक है। सवाल ये भी तो आ सकता है। तो मान के चलो एक कैंडल इस तरीका से ये वाला गैप डाउन बन गया, तो इसमें भी वही कंडीशन है। अगर मार्केट यहां पे गैप डाउन बन गया, आपने अक्सर देखा होगा कि मार्केट का प्रीवियस डे का डेटा के अकॉर्डिंग क्लोजिंग यहां पे है और मार्केट इतना नीचे यहां पे ओपन हो गया, तो इसमें दो प्रोबेबिलिटी इसमें भी हो सकता है। पहला कि अगर ये कैंडल गैप डाउन के बाद भी ग्रीन बन गया तो मतलब होता है कि जो सेलर्स यहां से मार्केट को यहां पे ला सकता है वो सेलर्स अपना प्रॉफिट बुक कर लिया, क्योंकि ये जो प्रॉफिट इसको मिल रहा है ना ये ह्यूज है।
जैसे प्रॉफिट बुक हुआ तो रिटेलर्स यहाँ पे आएगा तो बायर्स फिर आएगा तो, तो ये कैंडल क्या होगा, ग्रीन बन जाएगा। और ग्रीन कैंडल बनेगा तो हमको वेट करना है कि इस कैंडल के हाई को नेक्स्ट कैंडल ब्रेकआउट कर दे, और ब्रेकआउट करता है तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी फिर यहाँ पे क्या कंडीशन मैच करेगा, जो हमारा प्रीवियस डे का लॉ था वो हमारे अकॉर्डिंग एज ए रेजिस्टेंस यहाँ पे काम करेगा। और मार्केट यहाँ से इस गैप को सिर्फ इस रेजिस्टेंस के पास ही फील करेगा, फिर क्लोजिंग के नियर नहीं आएगा। अगर ये इस रेजिस्टेंस को प्रीवियस डे के लो के पास ही मार्केट आ जाता है, जो हमारे अकॉर्डिंग अब जो है रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। अगर मार्केट यहां पे इस गैप डाउन वाली कैंडल के हाई को ब्रेक करके यहां तक आ जाता है, इसका मतलब होता है कि इस गैप को मार्केट फिल कर लिया। ये कंडीशन फर्स्ट हो सकता है, ठीक है। अब यहां पे हम लोग अगर सेकेंड कंडीशन की बात करते हैं कि यहां पे गैप डाउन मार्केट ओपन हुआ है और ये गैप डाउन के बावजूद भी कहीं कैंडल ये वाला रेड बन गया, तो आप समझ रहे हो कि यहां पे क्या होगा गाइज। एक तो मार्केट यहां पे क्लोजिंग था, यहां पे गैप डाउन हुआ और यहां पे रेड कैंडल ही क्लोज हुआ है, मतलब इस कैंडल में अभी भी सेलिंग प्रेशर काफी ज्यादा हाई है और यहां पे अभी भी सेलर्स एक्टिवेट हो रहा है। तो हमको ऐसा नहीं कि आ, मार्केट ओपन हुआ रेड कैंडल बन गया तो आंख बंद कर देना, नहीं, ऐसा नहीं करना है। हमको क्या करना है, प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग देखना है। वो कैसे देखना है, अगर यहां पे इस गैप डाउन कैंडल के लो को नेक्स्ट कैंडल यहां पे ब्रेकडाउन कर देता है तो गाइज यहां से डेफिनेटली फिर डायरेक्शनल मूव हम लोग को डाउन साइड में देखने को मिलेगा। ये ये कहां तक मिलेगा, जो इधर हमारा नियरली जो भी सपोर्ट होगा वहां तक मिलेगा, और इस सपोर्ट लेवल के बाद हो सकता है मार्केट यहां से रिटर्न कर सकता है या फिर यहां से अपसाइड में पूरी तरीका से इस गैप को यहां तक में फिल कर सकता है। ये कर सकता है, यहां पे डायरेक्शनल मूव अगर यहां पे ब्रेकडाउन कर देता है तो जरूर देगा, क्योंकि पोटेंशियल यहां पे सेलर्स का काफी हाई होगा, ठीक है। तो ये दो कंडीशन बन सकता है। अब यहां पे सवाल आता है कि अगर हम लोग यहां पे सेल करते हैं तो स्टॉप लॉस क्या होगा। गाइस जस्ट इस कैंडल का हाई पे रख देना है। अगर यहां पे बाय करते हैं तो स्टॉप लॉस क्या होगा, इस कैंडल के लो पे रख देना है, ठीक है। लेकिन अंदर में अगर ओपन होता है तो मैंने जैसे शुरू में बताया आपको स्टार्टिंग में कि क्या करना है, कैसे डायरेक्शनल होगा, कैसे डायरेक्शनल नहीं होगा। तो ये जो कंडीशन है ना, जो मैंने आपको आज डे हाई, डे लो और क्लोजिंग का बताया है, ये सीक्रेट आपको कोई नहीं बताएगा। ये फुल्ली इतना चीजें मैंने बताया जो चीजें मेनली मैंने ऑब्जर्व किया है मार्केट में, और इसके अलावा कोई भी मार्केट इससे बाहर नहीं है, इसी के अंदर चलता है। इतना ही कंडीशन मैच कर सकता है। अगर कोई मार्केट किसी भी दिन ओपन कर सकता करता है तो इतना ही कंडीशन को मैच करते हुए कुछ ना कुछ वो करेगा, चाहे वो अप साइड डायरेक्शन में मूव करेगा, चाहे वो डाउन साइड में करेगा, चाहे वो साइडवेज करेगा। अब मैं आपको सारी थ्योरी यहां पे बता दिया, ठीक है। अब चलते हैं एग्जाम्पल में। आपको मैं यहां पे banknifty, अभी तो मार्केट साइडवेज है तो साइडवेज में आपको कुछ पता नहीं चलेगा, यहां पे आ जाते हैं जहां पे थोड़ा बहुत मूव हुआ है, ठीक है। अब देखो जस्ट मैं आपको सब कुछ ड्रॉ करते हुए चलता हूं और आपको बताते हुए चलता हूं क्या हुआ। इस दिन को ले लेते हैं, मान के चलो कि हमको trading इस दिन करना है तो हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है।
तो अब प्रीवियस डे के डेटा के अकॉर्डिंग हम लोग तीन चीज क्या ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन प्रीवियस डे का जो ऑलमोस्ट लो होगा, यहाँ पे लो है तो हम लोग ने यहाँ पे लो ड्रॉ कर लिया। प्रीवियस डे का जो हाई है ऑलमोस्ट देखो वो यहाँ पे है, तो हम लोग ने प्रीवियस डे का हाई ड्रॉ कर लिया। प्रीवियस डे का क्लोजिंग जो है वो यहाँ पे है। अब देखो हमारे अकॉर्डिंग मार्केट यहाँ पे क्या हो रहा है। अगर मैं नेक्स्ट डे यहाँ पे trading करूंगा तो प्रीवियस डे के अकॉर्डिंग मार्केट यहाँ पे एक हाई लगाया है, यहाँ पे एक लो लगाया है, क्लोजिंग जो है ये वाला ग्रीन कैंडल बनते बनते यहाँ पे क्लोज किया है। तो हमारे अकॉर्डिंग यहाँ पे मैंने जो आप लोग को बताया प्रीवियस डे के क्लोजिंग और प्रीवियस डे के हाई के ऊपर मार्केट यहाँ पे ओपन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे कंडीशन क्या हुआ है, सेकंड वाला कंडीशन गैप अप के कंडीशन में मैच किया है। प्रीवियस डे के क्लोजिंग पे मार्केट ओपन नहीं हुआ, मतलब ये जो लो है, ये जो हाई है और ये जो क्लोजिंग है, इसके बीच में कहीं भी मार्केट ओपन ही नहीं हुआ ताकि हम इस बीच में कुछ भी डिसीजन ले पाए। मार्केट डायरेक्ट यहां पे गैप अप ओपन हुआ, ठीक है। अब मैंने बताया है गैप अप में क्या कंडीशन हो सकता है। 15 मिनट का कैंडल को अगर सिंपली यहां पे हम लोग देखते हैं तो एक कैंडल इतना बड़ा बन जाता है, वही कैंडल एक ही कैंडल में जो कैंडल ओपन हुआ है वही कैंडल में यहां पर भी आ गया, मतलब सिंगल कैंडल जो कैंडल ओपनिंग कैंडल था वही कैंडल गैप को भी फील कर लिया। तो अब गैप वाली सिचुएशन यहां पे हमारी नहीं रही, ठीक है। गैप को जैसे मार्केट फील किया तो इसको जो है ये जो प्रीवियस डे का क्लोजिंग प्रीवियस डे का हाई है ये हमारे अकॉर्डिंग रेंज सपोर्ट का काम करेगी। और मार्केट गैप अप ओपन हुआ, गैप को फील कर लिया और कैंडल यहां पे सपोर्ट लेते हुए ग्रीन कैंडल में क्लोज किया है। गाइज ग्रीन कैंडल में क्लोज करना मतलब बायर्स का पोटेंशियल यहां पे अभी है, बायर्स यहां पे इंड नहीं हुआ है। अगर यहां पे बायर्स इंड हो जाता तो कैंडल कहीं ना कहीं रेड कैंडल यहां पे दिखाई देता या फिर यहां पे सेलर्स का इन्वॉल्वमेंट काफी ज्यादा होता, जो कि यहां पे दिख नहीं रहा है, कैंडल ग्रीन है। तो हमको क्या करना है, कैंडल के हाई को मार्क कर लेना है और ब्रेक करेगा तो मतलब मार्केट trending अप होगा, क्योंकि इस सपोर्ट लेवल से रेंज सपोर्ट लेवल से मार्केट आने के बाद इसके नियर आया है, मतलब यहां पे आ ही गया है, रिजेक्ट किया हुआ है। कैंडल में शैडो पार्ट का भी मैं कहानी आप लोग को कैंडल स्टिक पैटर्न में ऑलरेडी बता चुका हूं। जिस कैंडल का जितना बड़ा वीक रहेगा इसका मतलब होता है यहां से रिजेक्शन मार्केट में उतना ज्यादा स्ट्रांगली आया है, मतलब बायर्स इस सपोर्ट लेवल से काफी स्ट्रांगली एक्टिवेटेड हुआ है और कैंडल ग्रीन हो गया, मतलब दो कंडीशन मैच हो गया। तीसरा है कि सपोर्ट लेवल से रिजेक्शन भी मिल रहा है, चौथा है कि इसको ब्रेकआउट भी कर रहा है। अब मार्केट यहां पे थोड़ा बहुत ही इस लेवल तक यहां पे हमको टारगेट, पहला ही कैंडल ये वाला एंट्री कैंडल ही टारगेट दे दिया, बड़ा टारगेट नहीं है लेकिन प्रीवियस डे के रेजिस्टेंस के अकॉर्डिंग जो टारगेट होता है वो यही है। तो हमारा पहला कैंडल एंट्री कैंडल ही टारगेट दे दिया यहां से लेके यहां तक। और क्या चाहिए गाइस, ये चीजें तो आपको मिल गया, डायरेक्शन भी पता चल गया कि मार्केट का अप ट्रेंड में है और मार्केट कितना भी कर लिया देखो trending अप ही रहा है, यहां पे आके इसके ऊपर ही बाइंग साइड के ऊपर ही क्लोज हुआ है, तो मैटर ये करता है, ठीक है।
अब हम लोग क्या करते हैं, अगर मान के चलो यहाँ पे कंडीशन मैं बताता हूं, देखो क्या है सेकंड कंडीशन। अब हम लोग यहाँ पे इस दिन मान के चलो कि इस दिन हमको trading करनी है, ठीक है, इस दिन, और हम लोग प्रीवियस डे के डेटा के अकॉर्डिंग डिसाइड करेंगे कि मार्केट में कल जो है क्या होने वाला है। जस्ट अभी आप खुद बताएंगे कि क्या होने वाला है। सबसे पहले हम लोग इस दिन के हाई को मार्क कर लेते हैं जो यहां पे है। इस दिन देखो सब कुछ बता दे रहे हैं। इस दिन के अगर डेटा को हम लोग देखते हैं तो सबसे लो जो है इस दिन 20 को यहां पे लगाया है, सबसे हाई यहां पे लगाया है, क्लोजिंग जो है मार्केट का यहां पे है। तो हम लोग सब पे क्या करते हैं, एक हॉरिजॉन्टल लाइन दे देते हैं, ऊपर में दे दिए क्लोजिंग यहां पे है, क्लोजिंग पे दे देते हैं, और लो जो है वो मार्केट का यहां पे है जो नौ बज के पंद्रह मिनट पे ओपन हुआ है। हम लोग ने तीन लाइन ड्रॉ कर दिए जहां पे 20 का ओवरऑल लो डिसाइड हो गया, क्लोजिंग यहां पे डिसाइड हो गया, हाई जो है ओवरऑल यहां पे डिसाइड हो गया। तीन चीज हमको मिल गया, यहां पे क्या मिल गया, हाई मिल गया, यहां पे ओवरऑल लो मिल गया, यहां पे हमारा क्लोजिंग मिल गया। अब मार्केट क्या कर रहा है, इसके नियर, मतलब यहां पे क्लोजिंग के नियर ओपन हो रहा है। तो कंडीशन क्या होगा, अगर प्रीवियस डे के हाई और क्लोजिंग के नियर यहां पे मार्केट ओपन हो रहा है और इस दोनों के नीचे अगर मार्केट आता है, तो मैंने अभी बताया था थोड़ा सा रिस्की हो सकता है ये वाला। अगर यहां पे सेल करना चाहेंगे तो प्रीवियस डे के हाई के और क्लोजिंग के नियर है, सेल तो कर ही सकते हैं, ठीक है, यहां पे सेल कर सकते हैं, लेकिन रिस्क भी है। तो यहां पे अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो थोड़ा बहुत क्वांटिटी के साथ ले सकते हैं, बड़ा नहीं ले सकते हैं, क्योंकि यहां पर जो मार्केट आता है इस क्लोजिंग को हम लोग रेफरेंस लेवल ही मानेंगे। और आप लोग को पता है कि एनालिसिस में एवरीडे बताता हूं, एनालिसिस में ये चीजें कि रेफरेंस लेवल कभी भी हमको एक स्ट्रॉन्ग बाइंग और स्ट्रॉन्ग सेलिंग का सिग्नल नहीं दे सकता है। वहां पे ब्रेकआउट या सपोर्ट या रेजिस्टेंस कुछ भी मार्केट लेता है तो एज ए रेफरेंस कंसीडर करेंगे, अदरवाइज वहां पे ट्रैप होने के चांसेस बहुत ज्यादा होता है, रिस्क भी बहुत ज्यादा हाई होता है। तो गाइज ऐसे कंडीशन में अगर हम लोग छोटा क्वांटिटी यहां पे ले लेते हैं तो हमारा जो ये हाई के नीचे और क्लोज के नीचे मार्केट आता है तो trending कहीं ना कहीं डाउन दिखाता है। और यहां पर देखिए कैंडल क्या किया, हमको इस सपोर्ट लेवल तक जो हमारा प्रीवियस डे का लो है वहां तक ही पहले टारगेट एक्सपेक्ट करेंगे। अगर इसके नीचे भी मार्केट आ जाता है या फिर क्लोजिंग दे देता है, डेफिनेटली यहां से मार्केट trending होगा। अगर ये क्लोजिंग नहीं देता है तो क्या होगा, मार्केट यहां पे साइडवेज हो जाएगा। अब देखो ना, आपके आंखों के सामने है जो चीजें मैंने बताया, मार्केट टारगेट तो दिया, इसके बाद साइडवेज हो गया क्या, पूरी तरीका से साइडवेज हुआ। अब क्या चाहिए गाइस, रिजल्ट तो आपको मिल रहे हैं, जो चीजें मैं बता रहा हूं वो चीजें तो रिजल्ट दे रहा है। तो high low, bank Nifty previous day high, previous day low, सबका यहां पे रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। अब हम लोग इस दिन का देख लेते हैं, प्रीवियस डे का हाई यहां पे है, क्लोजिंग यहां पे है, देखो क्लोजिंग यहां पे है, इसके बाद अगर हम लोग प्रीवियस डे के लॉ की बात करते हैं, ऐसा है, मतलब 19 का यहाँ पे ओवरऑल हाई की बात करते हैं तो वो यहाँ पे है, क्लोजिंग हमारा देखो यहाँ पे है, लो ओवरऑल यहाँ पे है। अब हम लोग कैसे डिसाइड करेंगे, जैसे मैंने अभी जस्ट आपको समझाया यहाँ पे एग्जांपल देके, वैसा ही कुछ एग्जांपल यहाँ भी है। आपको ओवरऑल हाई ये मिल रहा है, लो आपको ये मिल रहा है, क्लोजिंग आपको ये मिल रहा है। अब हमारा यहाँ पे कंडीशन क्या कहता है, ओवरऑल लो, ओवरऑल यहाँ पे क्लोजिंग और इसके नियर मार्केट ओपन हुआ है। अभी जस्ट मैंने आपको यहाँ पे एग्जांपल दिया है कि यहाँ पे चांसेस तो है, क्योंकि हाई के और क्लोजिंग के नीचे है तो डाउन साइड में जाने के चांसेस है। वही वाला सिचुएशन यहाँ पे है कि ओवरऑल लो की क्लोजिंग के अगर यहाँ पे ऊपर ओपन हुआ है या इसके नियर हुआ है, मार्केट यहाँ पे ग्रीन कैंडल बना रहा है, चांसेस तो है ऊपर जाने का, लेकिन हंड्रेड परसेंट यहाँ पे श्योर नहीं हो सकते हैं कि मार्केट ऊपर ही जाएगा। चांसेस है, मतलब रिस्की है, थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे आपने बाय किया, देखो ना टारगेट तो आपको पहले टारगेट तो यही वाला हाई तक मिलेगा, लेकिन अगर मार्केट इसके ऊपर भी क्लोज कर देता है, इसका मतलब होता है कि मार्केट trending है। लेकिन ये वाला as a reference level consider करेंगे, यहां से डिसाइड नहीं कर सकते कि मार्केट trending होगा कि क्या होगा। लेकिन यहां पर अगर मार्केट है तो साइडवेज होगा, ये प्योरली पता है। यहां पर आप देखो, ठीक है, तो मार्केट यहां तक आके भी ये टारगेट देके भी साइडवेज हो सकता है, कैसा भी हो सकता है। लेकिन अगर ब्रेकआउट दे दिया यहां से क्लोज होके, ये तो पता चल गया छोटा क्वांटिटी से अगर बाय करते हैं तो टारगेट तो मिल गया, लेकिन इसके ऊपर अगर ये प्रीवियस डे के हाई के ऊपर क्लोज कर दिया और क्लोजिंग के ऊपर मार्केट चला गया और लो के भी ऊपर यहां पे तीनों के ऊपर चला गया, मार्केट trending हो गया और देखो टारगेट आपके सामने है। तो गाइस ये एग्जाम्पल तो मैं देते देते यहाँ पे थक जाऊंगा, एग्जाम्पल बहुत सारे आ जाएंगे, तो आप लोग इसको प्रैक्टिस करना वन ऑफ द बेस्ट और मेरा फेवरेट strategy है डे हाई एंड लो। ये किसी भी मार्केट में काम करेगा, एब्सोल्युटली प्राइस एक्शन के बेस्ड पे है। बस कमाल यहां पे यही है, previous day high, previous day low, previous day closing, ये तीनों के ऊपर मार्केट डिपेंड करता है कि मार्केट trending होगा या फिर मार्केट साइडवेज होगा। ये चीजें मार्केट खुद बता देता है। नेक्स्ट डे आपको यहां पे घबराने की या फिर डिसीजन लेने में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। मैंने step by step one by one यहां पे क्लियर किया। आई होप कि video आप लोग को बहुत पसंद आया होगा। गाइज इस video को शेयर बहुत लोगों तक करना ताकि ये सब नॉलेज हर किसी के पास फ्री में पहुंच पाए। video पसंद आए तो video को लाइक, शेयर और चैनल में अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आने वाले video की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और इस टाइप की बहुत सारी learning कंटेंट एवरी डे मैं पोस्ट करते रहता हूं ताकि आप लोग को सीखने को यहां से बहुत कुछ मिल पाए। Thank you so much for your love and support.